नियोजित शिक्षक लगातार राजकर्मी के दर्जे की मांग कर रहे हैं, लेकिन के, के पाठक की अगर हम बात करें, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव है और अब नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा देनी पड़ेगी, जिसको लेके ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं। अब के के पाठक का नया फरमान आ गया है कि जो लोग भी राजकर्मी का दर्जा पाएंगे उनको शहरी इलाकों में पोस्टेड किया जाएगा, जो भी राजकर्मी बनेंगे। इस पर क्या कुछ कहना है माले विधायक संदीप सौरभ का, हम जानते हैं। सर, क्या लग रहा है, ये लॉलीपॉप कहीं ना कहीं दिखाया जा रहा है?
लॉलीपॉप कहाँ दिखाया जा रहा है, बल्कि सीधे सीधे कहा जा रहा है कि हम नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा के नाम पे परेशान करेंगे, ज़बरदस्ती उनका दूसरे ज़िलों में ट्रांसफ़र करेंगे और उनकी नौकरी छीनेंगे। क्योंकि ये भी कहा गया है कि जो लोग भी सक्षमता परीक्षा का फॉर्म नहीं डालेंगे या जो लोग सक्षमता परीक्षा में पास नहीं करेंगे उन सब की नौकरी चली जाएगी।
जी।
ये तो बात ही नहीं हुई थी कभी।
जी।
कोई शिक्षक हैं पंद्रह साल से बीस साल से पढ़ा रहे हैं, आप अचानक से बीपीएससी के लेवल का सवाल उनसे पूछिएगा और उसमें फेल हो जाएंगे तो उनकी नौकरी चली जाएगी, ये देश में कहीं नहीं हुआ।
जी।
ये किस मानसिकता के साथ किया जा रहा है बिहार के अंदर, ये हमको नहीं पता है। लेकिन ये बहुत साफ है कि अपर मुख्य सचिव के के पाठक और शिक्षा विभाग को ऊपर से देखने वाले जो लोग हैं, उनकी मंशा जो है नियोजित शिक्षकों को लेकर के वो विद्वेषपूर्ण है, शत्रुतापूर्ण व्यवहार वो कर रहे हैं।
जी।
इस, ये नहीं होना चाहिए।
अच्छा, पहले विकल्प दिया गया था कि सक्षमता परीक्षा अगर पास नहीं करेंगे तो नौकरी नहीं जाएगी, लेकिन आप सीधे तौर पे कहना है कि जो भी पास नहीं करेंगे उनको नौकरी से भी हाथ धोना पड़ेगा। कहीं ना कहीं क्या लगता है कि शिक्षा विभाग का जो ये फरमान बार-बार आता है, क्यों आ रहा है? कहीं ना कहीं परेशान करने की मानसिकता है।
निश्चित तौर से देखिए, सरकार जब पिछली सरकार थी महागठबंधन की, उस समय भी हम लोगों ने बहुत कोशिश की। जो नियमावली पास हुआ उस नियमावली के लिए हम लोगों ने जो सुझाव दिए थे उस सुझाव पे तो अमल नहीं हुआ, एक भी सुझाव सरकार ने नहीं माना। और नीतीश कुमार जी का सीधा संरक्षण है के के पाठक को, पिछली सरकार में भी थी, अभी भी है। और उसका जो गलत फायदा उठाया जा रहा है कि बिहार के लाखों नियोजित शिक्षकों को खुश होने का मौका नहीं दिया जा रहा है। जब उनको उनकी उनके लिए सरकार ने घोषणा की थी गांधी मैदान से कि हम राज्यकर्मी का दर्जा देंगे, तो एक उत्साहपूर्ण माहौल बना था, लेकिन उसको पलट कैसे देना है ये सक्षमता परीक्षा के नाम पे दिख रहा है। जैसे जो शिक्षक हैं अपने इलाके में कहीं पढ़ा रहे हैं, अब उनकी उम्र हो गई पचपन साल, अंठावन साल, दो साल पाँच साल नौकरी बचा हुआ है, वैसे में आप कहेंगे कि उनको तीन जिलों का विकल्प देना पड़ेगा और वहाँ पे उनको जाना पड़ेगा, इसका तो कोई तर्क नहीं हुआ। ये तो बाकी नौकरी में और शिक्षक की नौकरी में एक अंतर है। जिनका फैमिली एक जगह सेटल डाउन हो गया वो देहात में ही हो, अगर वो देहात में है, उनका परिवार वहाँ शिफ्ट है, उनका घर आसपास है, अब आप कह रहे हैं कि आपको दूसरे ज़िले में शहर में हम भेज देंगे, तो इससे क्या फ़ायदा उनको होगा? तो ये गलत है। शिक्षकों को प्रताड़ित करना उनके साथ विद्वेषपूर्ण व्यवहार करना, इससे शिक्षा का कल्याण नहीं होगा,
अच्छा सर, ये भी बातें सामने आ रही है कि साढ़े तीन लाख चार लाख नियोजित शिक्षक हैं जिनको राजकर्मी का दर्जा चाहिए, लेकिन फॉर्म अभी तक सिर्फ पंद्रह सौ लोगों ने भरा है।
क्योंकि सब ऊहापोह की स्थिति में है। ये तीन तीन जो जिला चुनने का ऑप्शन दे दिया है, ये बहुत ही डेंजर है, क्योंकि कोई टीचर है जो जाना चाहता है उसको भेजिए। और जब बिहार के अंदर पहले से ही एक नियम बना था, बिहार में 2020 में एक सेवा शर्त नियमावली आई थी और उसमें ऐच्छिक ट्रांसफ़र की बात कही गई। बिहार विधानसभा में सरकार ने लिखित में जवाब दिया, मुझे मेरा ही सवाल था उसमें कि छठे चरण की नियुक्ति हो जाएगी, उसके बाद हम ऐच्छिक ट्रांसफ़र करेंगे टीचर्स का। तो छठे चरण की नियुक्ति हो गई, अब तो सातवें चरण में T R E one, T R E two दोनों हो चुका है। तो अब जहां ऐच्छिक ट्रांसफ़र आपने देने की नीति बनाई थी, अब आप पलट गए उससे। तो ये तो समझ में नहीं आ रहा है कि ज़्यादा पलटने में नीतीश जी माहिर हैं या ज़्यादा पलटने में उनके अपर मुख्य सचिव माहिर हैं या शिक्षा विभाग माहिर है। सब लोग अपनी बात से पलट जा रहे हैं। विधानसभा में इन्होंने कहा कि हम T R E one, T R E two में जितना परीक्षा हो रहा है उसमें सीट भरने के लिए हम सप्लीमेंट्री रिजल्ट देंगे, अब कह रहे हैं नहीं देंगे।
जी नहीं देंगे।
तो सरकार की बातों का, विभाग के अधिकारियों की बातों का, सरकारी सर्कुलर की बात, सर, सर्कुलर का कोई तो महत्व होना चाहिए। ये तो नहीं होना चाहिए कि हम आज कुछ कह रहे हैं कल कुछ कह देंगे, पलट जाएंगे सीधे। ये गलत है।
आखिरी सवाल ये रहेगा कि तेरह फरवरी को सारे शिक्षक विधानसभा का घेराव करने वाले हैं, माले का क्या कुछ स्टैंड है? क्या माले या फिर आप आप लोग वहाँ पर उनके प्रदर्शन में जाएंगे?
निश्चित तौर से हम लोगों ने, बल्कि जब पानी सर से ऊपर चला गया, जब अपर मुख्य सचिव का एक लेटर वायरल हुआ है जिसमें कहा गया कि हम सबकी नौकरी छीन लेंगे, और देख लीजिए ये बीपीएससी के पैटर्न पे ये चाह रहे हैं कि चार लाख नियोजित शिक्षकों में कम से कम दो लाख की नौकरी खत्म कर दें। तो पहले की सरकार जहां नौकरी बांट रही थी वैसे ही बीजेपी की सरकार आई है तो नौकरी छीनने की बात हो रही है। तो पानी जब सर से ऊपर जाएगा तभी हम लोगों ने कहा था कि एक प्रोटेस्ट जरूरी है। भले ही शिक्षा विभाग कह ले कि हम आंदोलन नहीं करने देंगे, सबको सस्पेंड कर देंगे, कार्रवाई कर देंगे, लेकिन उसके बावजूद आंदोलन जरूरी है। आंदोलन होगा, उसमें भाकपा माले के बारह विधायक सबका समर्थन रहेगा, हम लोग आंदोलन में शामिल भी होंगे।
तो चलिए देखिए, तेरह फरवरी का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है क्योंकि विधानसभा का घेराव करेंगे सारे शिक्षक। अब देखना होगा कि के के पाठक जिस तरीके से नए नए फरमान सामने ला रहे हैं उसका असर क्या कुछ होता है। बहरहाल मेरा नाम स्नेहा गुप्ता है और आप ivtv देख रहे हैं। धन्यवाद।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।